नमस्ते बच्चों, San Academy Pallikaranai class five Hindi में आपका स्वागत है। और बच्चों, आज हम लोग व्याकरण का भाग पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Apathit gadyaansh। अभी अपठित मतलब क्या है? अपठित का अर्थ होता है जिसे पढ़ा न गया हो, मैंने हमने उसे कभी पढ़ा ही नहीं, मतलब जो हमारे टेक्स्ट बुक में या फिर ग्रामर बुक में कहीं पे भी हमने पढ़ा नहीं, जिसे हम लोग इंग्लिश में अनसीन पैसेज कहते हैं। अनसीन पैसेज मतलब Apathit gadyaansh, जिसे हमने कभी पढ़ा ना हो या फिर अपने किताब के बाहर से आया हो। वैसे तो हम लोग एग्जाम में लिखते हैं ना उनके प्रश्नों के उत्तर वगैरह, तो उसी के बारे में आज हम लोग जानकारी ले रहे हैं। तो Apathit gadyaansh को या फिर उनके प्रश्नों के उत्तर लिखते समय जो बातें इम्पोर्टेंस होती है, देखती हैं वो कौन-कौन सी बातें हैं। पहली बात देखिए क्या है, सर्वप्रथम गद्यांश को दो से तीन बार पढ़ना है। अगर कोई अनसीन पैसेज के आप लोग प्रश्न, प्रश्नों के उत्तर लिख रहे हैं तो आपको क्या करना है, उस गद्यांश को कम से कम दो या तीन बार अवश्य पढ़ना है, मतलब टू टू थ्री टाइम्स आपको रीड करना है उस पैसेज को। दूसरा पॉइंट देखिए क्या है, गद्यांश के मुख्य विचार या भावों को रेखांकित करना है, मतलब जो भी मेन पॉइंट्स है वहाँ पे उस अनसीन पैसेज में उनको हमें अंडरलाइन करना है। प्रश्नों के उत्तर छोटे-छोटे वाक्यों में देना है, जो उत्तर आप लोग लिख रहे हो कम से कम शब्दों में हो। उसके बाद प्रश्नों के सही विकल्प पढ़कर ही उचित उत्तर देना है, मतलब आपको क्या करना है, प्रश्नों के जितने भी ऑप्शंस वहाँ पे दिए गए हैं सबको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उसके बाद ही जो सही पर्याय है, सही ऑप्शन उसको आपको चूज करना है। अभी देखते हैं अंतिम पॉइंट्स क्या है। शीर्षक देते समय, शीर्षक यानी हेडिंग, शीर्षक देते समय गद्यांश का पहला वाक्य जो फर्स्ट सेंटेंस है उस अनसीन पैसेज का, और अंतिम वाक्य मतलब लास्ट वाला वाक्य, इन दोनों वाक्यों को हम लोग बहुत सावधानी से पढ़ना चाहिए, क्योंकि इसी दो वाक्यों से पता चलता है कि उसका शीर्षक क्या हो सकता है। इसलिए दो वाक्यों को पहले वाले और आखिरी वाक्य को ध्यान से पढ़ना चाहिए। अभी मैं यहाँ पे एक अनसीन पैसेज दिया है, हम लोग पहले उसे पढ़ते हैं, देखिए क्या है वो। एक बगीचे में तरह-तरह के पेड़ थे, पेड़ों पर बहुत सारे पक्षियों के घोंसले थे। एक दिन सुबह-सुबह कौवा जोर-जोर से चिल्लाने लगा। कौवे ने एक लाल रंग का अंडा देखा। कौवे ने सबसे पूछा, ये अंडा किसका है? सबने मना कर दिया। फिर सबने कोयल से पूछा। फिर कोयल बोली, शायद किसी ने मजाक किया है। लेकिन सभी पक्षी बहुत डर गए थे। सभी पक्षी एक दूसरे को पूछ रहे थे। तभी चिंटू बगीचे में आया और अपनी गेंद उठाकर चला गया। तब सबको पता चला कि वो एक गेंद थी।
ये तो हो गया अनसीन पैसेज। अभी हमने एक बार पढ़ा, लेकिन जब आप उत्तर लिखते हैं तो आपको कम से कम दो या तीन बार अवश्य पढ़ना चाहिए। अभी इससे रिलेटेड जो प्रश्न है वो देखते हैं क्या है। पहला देखिए, पेड़ों पर किसके घोंसले थे? तो पेड़ों पर किसके घोंसले थे? पेड़ों पर पक्षियों के घोंसले थे। दूसरा प्रश्न, कौवे ने बगीचे में क्या देखा? कौवे ने क्या देखा था बगीचे में? उसने एक अंडा देखा था और उस अंडे का रंग क्या था? लाल था। तो कौवे ने बगीचे में एक लाल रंग का अंडा देखा। तीसरा प्रश्न, गेंद किसकी थी? किसकी थी गेंद बच्चों? गेंद थी चिंटू की। किसकी? गेंद चिंटू की थी। और आखिरी प्रश्न, कौन ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा? कौवा ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, है ना? कौवा ही चिल्ला रहा था ना। तो देखिए, मैंने प्रश्नों के उत्तर कम से कम शब्दों में दिए हैं, करेक्ट? तो आपको भी अनसीन पैसेज जब उसके उत्तर लिखते हैं तो आप इन्हीं सभी बातों को ध्यान में रखना होगा बच्चों, तभी आपको थोड़ा इजी होगा अनसीन पैसेज के उत्तर लिखने के लिए। तो आपको क्या क्या करना है, पैसेज को कम से कम दो या तीन बार पढ़ना है, जो उसके मेन पॉइंट्स है उनको अंडरलाइन करना है और प्रश्नों के उत्तर कम से कम शब्दों में देना है, है ना बच्चों? तो चलो यहीं पे जो हमारा पाठ है Apathit gadyaansh कंप्लीट होता है। आशा करती हूँ आपको Apathit gadyaansh का वीडियो समझ में आया होगा। धन्यवाद।